ये बहुत ही पावरफुल बुक है और आज की जो बुक है उसका नाम है the magic, जिसकी जो राइटर है वो है rhonda byrne और ये अमेजिंग बुक है, मतलब आप इसे ज़रूर पढ़िएगा। Secret एक बुक थी इनकी, उसके बाद ये सेकंड सीरीज उन्होंने लॉन्च किया था। अमेजिंग बुक है। तो आज देखते हैं इसके अंदर क्या है। और मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, ये हम सिर्फ इन बुक्स को ओपन अप करते हैं, इसका जो एक्चुअल बेनिफिट है वो आपको तब मिलेगा जब आप इन बुक्स को स्टडी करेंगे, पढ़ेंगे और कम से कम दो से तीन बार पढ़ेंगे। तो बुक के अंदर से मैक्सिमम आउटपुट लेने का सिर्फ एक तरीका है कि आप उसे दो, दो से तीन बार पढ़ें। ये जो सेशन होता है सिर्फ आपको आ, बताता है कि इस बुक के अंदर क्या क्या चीजें मेंशन की गई हैं। चलिए तो आगे बढ़ते हैं, इस किताब को आज अनवील करते हैं अच्छे तरीके से। नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर जाएंगे हम। यहाँ पे एक पावरफुल लाइन लिखी हुई है, who don't believe in magic will never find it. दोस्तों एक चीज याद रखना, जैसे सिक्के के दो पहलू होते हैं, हेड या टेल, दिन या रात, दोनों एक साथ चल रहे होते हैं लेकिन एक साथ कभी एग्जिस्ट नहीं कर सकते, एक समय पे एक ही होता है। ऐसे ही हमारी जिंदगी में लॉजिक और मैजिक ये दोनों कभी एक साथ नहीं होंगे। जादू होने के लिए हमें लॉजिक से अलग हटना पड़ेगा। और इसका जीता जागता उदाहरण है, जब हम बचपन में बच्चे थे, कितनी मैजिकल लाइफ थी, हम कितने खुश रहते थे, हम अगले हर सेकंड के लिए कितने एक्साइटेड होते थे। दिवाली आने वाली है, दिवाली आने से पहले एक महीने हम कितने खुश हुआ करते थे। आप याद कीजिए बचपन के वो दिन जब होली आने वाली होती थी तो हम कितने एक्साइटेड होते थे होली के लिए। स्कूल की छुट्टियां होने वाली हैं तो हम कितने एक्साइटेड होते थे स्कूल की छुट्टियों के लिए। हर एक सेकंड हमारे लिए एक्साइटमेंट होता था क्योंकि हम एक जादू की उम्मीद किया करते थे। ये करेंगे तो वो होगा, वो होगा तो मजा आएगा, ये होगा वो होगा। हम हमेशा अपनी जिंदगी में खुश रहा करते थे और खुशी के पल ढूंढा करते थे। लेकिन जैसे जैसे हम बढ़े, हम बड़े हुए, हमारे पास रिस्पॉन्सिबिलिटी आई, प्रॉब्लम आई, डिफिकल्टी आनी शुरू हुई, तो दोस्तों आप याद कीजिए हमारी जिंदगी से जादू जैसे गायब होता चला गया। हमारी लाइफ पूरी एक सिस्टमेटिक लाइफ बन गई, एक रोबोटिक लाइफ बन जाती है धीरे धीरे। हम उन खुशियों को, आप याद कीजिए वो कहीं से हमें दो रुपए मिलते थे, एक रुपये मिलता था, उसकी जो टॉफियां लाया करते थे, जो हम खेलते थे, खुश होते थे, है ना। वो थोड़ा थोड़ा सा चूरन कहीं से मिलता था, उसे मजे ले लेके चाटा करते थे। वो एक तरबूज की फांक, वो एक खरबूजे की फांक, कितना एंजॉय किया करते थे हम उस समय, सिर्फ और सिर्फ एंजॉय किया करते थे। लेकिन जैसे जैसे हम बड़े हुए, हम बड़े हो गए और हमारी जिंदगी से मैजिक चला गया। दोस्तों जो रियल मैजिक है, the magic of life, वो अभी इसी पल में है। हम जितना खुश रहेंगे और जितना ग्रेटिट्यूडफुल रहेंगे, जितना थैंकफुल रहेंगे, हम अपनी लाइफ में उतना मैजिक क्रिएट कर सकते हैं। और आज वही मैजिक आप लोगों के साथ इस बुक के अंत तक होने वाला है। और वो क्या चीजें हैं जो उस मैजिक को फिर से अलाइव कर सकती हैं, वो अभी हम थोड़ी देर में जानेंगे। नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर हम जाएंगे। दोस्तों बरसों से हमारी जितनी भी होली बुक्स हैं, वो चाहे किसी भी धर्म की हो, उसमें एक हिडन वर्ड है और उस शब्द को अगर हम थोड़ा सा देर के लिए छुपा दें तो एक चीज निकल के आती है, whoever has been given more and he will have in an abundance. Abundance का मतलब हम समझ लीजिए बहुतायत की मात्रा में, मतलब हम जितना सोच सकते हैं उससे कहीं कई गुना ज्यादा, राइट। अबंडेंस होता है हर चीज के प्रचुरता, मतलब हमारी जरूरत से कई गुना ज्यादा। तो यहाँ पे मेंशन किया गया कि एक शब्द अगर हमारी जिंदगी में आ जाए तो हमें जो भी मिला है हमें और ज्यादा मिलेगा, बहुताय में मिलेगा। और अगर हमारे पास नहीं है तो जो हमारे पास है वो भी हमसे वापस ले लिया जाएगा। और इस क्रिटिकल थिंकिंग के बाद, इसके बारे में गहनता से सोचने के बाद हमें पता लगा वो शब्द है ग्रेटिट्यूड। दोस्तों, अगर हमारी जिंदगी में ग्रेटिट्यूड रहेगा तो हमारी जिंदगी में जो भी मिला है वो और ज्यादा मल्टीप्लाई होगा, और जो नहीं मिला है वो अगर ग्रेटिट्यूड हमारी लाइफ में नहीं रहेगा, हमारे साथ नहीं रहेगा, तो जो हमारे पास है वो भी वापस ले लिया जाएगा। तो ग्रेटिट्यूड एक चमत्कारिक वर्ड है। This law works on your feelings and thought. और याद रखिएगा ये जो नियम है ये हमारी फीलिंग्स और हमारे विचारों के ऊपर काम करता है। ग्रेटिट्यूड हमारी जिंदगी में बदलाव ला सकता है। नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर जाएंगे। You attract what you feel and think. यहाँ पे राइटर बोलती हैं कि हम उसी चीज को अट्रैक्ट करते हैं जिस चीज के बारे में हम सोचते हैं और जैसी फीलिंग्स उस चीज के बारे में रखते हैं। हम पैसा, रिलेशन, हम में से ज्यादातर लोगों को लगता है कि मेरी लाइफ, मेरा रिलेशन, मेरा प्रोफेशन, मेरी जिंदगी, मेरा घर, मेरा एनवायरनमेंट सब कुछ अच्छा नहीं चल रहा है, मैं अपने बिल पे नहीं कर सकता, मैं अपनी लाइफ में बहुत डाउन हूँ, मेरे को पीपल, लोग मुझे पसंद नहीं करते हैं, ऐसा अक्सर हमारे दिमाग में आता है। तो दोस्तों हम अपनी लाइफ में उसी को मल्टीप्लाई करते हैं। वहीं दूसरी तरफ अगर हम अपनी जिंदगी की छोटी-छोटी खुशियों को देख करके खुश होते हैं, जैसे मेरी छुट्टियां बहुत अच्छी थी, मेरे पास जो फैमिली है वो सबसे बेस्ट है, मेरी जो जॉब है या मेरा बिजनेस है वो सबसे बेस्ट है, मेरा वीकेंड सबसे अच्छा था, तो दोस्तों हमारी जिंदगी में ये चीजें मल्टीप्लाई होनी शुरू हो जाती हैं। Because gratitude works like a magnet, ये चुंबक की तरह काम करता है। जितना ज्यादा ग्रेटिट्यूड हम फील करेंगे अबंडेंस में, उतनी सारी चीजें हमारे पास आएंगी। और अगर हम कंप्लेन करेंगे, ग्रेटिट्यूड का अपोजिट है दोस्तों कंप्लेन, तो कंप्लेन अगर हम करेंगे तो कभी भी मल्टीप्लिकेशन फैक्टर हमारी लाइफ में नहीं होगा, जो हमारे पास है वो भी वापस चला जाएगा। इसे थोड़ा सा और विस्तार से आज हम इस बुक के थ्रू समझने की कोशिश करेंगे। Whatever goes around comes around, जो हमसे दूर जाता है हमारे पास वापस आता है, जो हम बोते हैं वही हम काटते हैं, जो हम देते हैं वही हमें वापस मिलता है। हम किसी को दुख देंगे तो चिंता मत कीजिएगा, मल्टीप्लाई होके विद इंटरेस्ट दुख हमारे पास आने वाले हैं। अगर हम किसी की जिंदगी में खुशियां देते हैं तो विद इंटरेस्ट वो सारी चीजें हमारे पास वापस आएंगी, क्योंकि न्यूटन का नियम कहता है every action of giving Thanks opposite reaction of receiving. जब भी हम किसी चीज के बारे में थैंक्स बोलते हैं तो वो मल्टीप्लाई होकर के हमारे पास वापस आती है। The more you give the more you will receive. आप जो चीज जितना ज्यादा देंगे वो चीज आपको उतना ज्यादा मिलेगी। और इस बुक का जो क्रक्स है, जो लास्ट में आपको एक चीज समझ में आएगी, वो क्रक्स ये है कि हमें हर चीज के लिए हमें थैंकफुल रहना है, हमें कृतज्ञ रहना है, हमें धन्यवाद महसूस करना है हर उस चीज के लिए जो हमारी जिंदगी में आई है। और दोस्तों, इस नियम को फॉलो करते हुए जितने भी महान हस्ती हुई हैं, चाहे वो महात्मा गांधी हो, चाहे वो मदर टेरेसा हो, चाहे वो दलाई लामा हो, चाहे लियोनार्डो दा विंची हो, जितने भी सफल पुरुष रहे हैं दोस्तों, उन्होंने कहीं ना कहीं इस ग्रेटिट्यूड की भावना का इस्तेमाल करके वो दुनिया की महानतम पर्सनैलिटी में बन गए। दोस्तों, gratitude can magically turn your relationship into meaningful relationship. जो हमारा ग्रेटिट्यूड है वो जादुई जादुई शक्ति की तरह काम करता है और वो हमारे रिलेशनशिप्स को मीनिंगफुल रिलेशनशिप में कन्वर्ट कर सकता है। Gratitude will make you prosperous. दोस्तों, ग्रेटिट्यूड की भावना हमारे लिए एक अमीरी के रूप में निकल के आती है। नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर हम चलेंगे। Gratitude turn your life into gold. Gratitude हमारी जिंदगी को सोने की तरह बदल देता है। Gratitude is the way to receive it. हमारी जिंदगी में कोई भी अगर खुशी है और हम उसे पाना चाहते हैं तो उसका सिर्फ और सिर्फ एक रास्ता है, वो है ग्रेटिट्यूड। मैजिक फार्मूला, इस बुक के अंदर राइटर ने हमारी जिंदगी के अलग अलग पैरामीटर, चाहे वो पैसा हो, चाहे वो बिजनेस हो, चाहे वो रिलेशनशिप हो, चाहे वो सेहत हो, उन सब के लिए कुछ मैजिकल फार्मूला दिए हैं। और उन मैजिकल फार्मूला की शुरुआत होती है दोस्तों thank you, thank you, thank you, ये तीन शब्द। और उसके पीछे उन्होंने लॉजिक दिया है कि जब हम थैंक यू वर्ड तीन बार बोलते हैं तो दोस्तों ये नेचर में कुछ पावरफुल तरीके से क्रिएट होता है, क्योंकि सृजन के लिए तीन शब्दों की रिपीटेशन बहुत जरूरी है। आप बहुत सारे अगर धर्म ग्रंथों को देखेंगे तो किसी भी बात को तीन बार बोलना बहुत महत्वपूर्ण माना गया है और बहुत पावरफुल माना गया है, राइट। तो तीन बार अगर हम कोई भी चीज बोलते हैं तो नेचर उसे मैनिफेस्ट करना शुरू कर देता है। तो ये तीन शब्द thank you, thank you, thank you, ये हमारी जिंदगी बदल सकते हैं। एफर्मेशन एक टेक्निक है जो इस बुक के अंदर बताई गई है। Affirmation practices for every day, count your blessings. यहाँ उन्होंने बताया है कि अगर हम अपनी जिंदगी में अबंडेंस चाहते हैं तो हमारी जो ब्लेसिंग्स जो हमें मिली है, याद रखिएगा दोस्तों, ग्रेटिट्यूड और का सिंपल नियम है, law of attraction का नियम है कि हम जिस चीज के विषय में ज्यादा थैंकफुल रहेंगे वो हमारी जिंदगी में बढ़ेगा, और हम जिस चीज के बारे में कंप्लेंट करेंगे वो भी हमारी जिंदगी में मल्टीप्लाई होगा। तो कंप्लेन ना करें, बी थैंकफुल। और एफर्मेशंस के जरिए कैसे हम उसे बढ़ा सकते हैं वो इस बुक के अंदर बहुत अच्छे से बताया गया है। और किसी भी सिचुएशंस में we are cancelling our blessings and attracting more negative in abundance. Abundance मतलब बहुतायत। दोस्तों, जब हम थैंक यू नहीं बोल रहे हैं, जब भी हम कंप्लेंट कर रहे होते हैं तो हम नेगेटिव चीजों को भी बहुतायत में अपनी तरफ आकर्षित कर रहे होते हैं। जब भी हम कंप्लेंट करेंगे तो नेगेटिव चीजें हमारे पास ज्यादा आएंगी। तो यहाँ राइटर ने हमें बताया है कि सबसे पहले आप अपनी जिंदगी में सबसे पहले आप अपनी जिंदगी में दस वो चीजें ढूंढिए जिसके लिए आप कृतज्ञ हैं, जो आपको बहुत अच्छी लगती हैं। वो कुछ भी हो सकता है। जैसे आप लिखिए I am truly blessed to have, because आप अपने घर के बारे में लिख सकते हैं, जिस घर में मैं रहता हूँ, आप अपनी जॉब, अपने बिजनेस, आप अपने प्रोफेशन के बारे में सबसे पहले एक दस चीजों की लिस्ट बनाइए और दिल से उसके लिए धन्यवाद बोलिए। क्योंकि दोस्तों जब हम धन्यवाद बोलते हैं, हम thank you बोलते हैं, तो वो चीजें हमारी जिंदगी में और ज्यादा मल्टीप्लाई होती हैं, राइट। तो आपकी जिंदगी में, हमारी जिंदगी में जो भी कुछ अच्छी चीजें हैं हम उन्हें लिखेंगे और गो बैक, रोज सुबह हम लोग उसे पढ़ेंगे लाउडली या अपने मन में, और तीन मैजिकल शब्द बोलेंगे, thank you, thank you, thank you, right. दोस्तों जब हम ऐसा करना शुरू करेंगे तो हमारी जिंदगी में जो अच्छी चीजें हैं वो और मल्टीप्लाई होनी शुरू होंगी, और वो इतनी मल्टीप्लाई होनी शुरू होंगी क्योंकि एक वर्ड अबंडेंस यहाँ पे बोला गया है, अबंडेंस में सारी चीजें हमें वापस मिलती हैं। और कुछ एक एरियाज यहाँ राइटर ने बताए हैं जिनके बारे में हम टॉपिक्स लिख सकते हैं या अबंडेंस को आकर्षित कर सकते हैं। वो हेल्थ हो सकती है, वो हमारा शरीर हो सकता है, वो हमारा काम हो सकता है, वो हमारी जिंदगी में सक्सेस भी हो सकती है, वो हमारी जिंदगी में पैसा भी हो सकता है, रिलेशनशिप भी हो सकती है, passion, happiness, love life, nature, material goods and services ETC. हमारी जिंदगी में वो सब चीज जो हमारी जिंदगी को अफेक्ट डालती हैं, हमें कृतज्ञ रहना है हर उस चीज के प्रति। और किस माइन्यूट लेवल पे राइटर ने हमें बताया, आप आगे चलेंगे तो देखेंगे। नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर हम चलेंगे। दोस्तों affirmation, affirmations practice for magical relationship and heal your relationship. अब यहाँ पे राइटर ने अलग अलग पैरामीटर हमारी जिंदगी के अलग अलग क्षेत्र के लिए उन्होंने अलग अलग एफर्मेशंस हमें सजेस्ट किए हैं। जैसे अगर हम बात करें अवर रिलेशनशिप्स, दोस्तों रिलेशनशिप हमारी जिंदगी को यानी हमारी लाइफ को अफेक्ट करता है। हमारी जो ड्रीम लाइफ होती है उसे पाने में मदद कर सकती हैं ये एफर्मेशंस। हम नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर चलेंगे। Increase gratitude in any relationship, receive an abundance of happiness. हम अगर किसी भी रिश्ते में ग्रेटिट्यूड डाल देते हैं तो हमें खुशियां अबंडेंस में मिलती हैं। Gratitude in your relationship changes you. दोस्तों जब भी हम किसी भी रिलेशनशिप में ग्रेटिट्यूड फील करते हैं, जैसे मान लीजिए हमारे बच्चे हैं तो हम थैंकफुल रहे कि you came in our life. हम अपनी फैमिली, हम अपने पेरेंट्स, किसी को भी जब ग्रेटिट्यूड देते हैं तो उसका सीधा असर आपके ऊपर पड़ता है, आपकी पर्सनैलिटी में बहुत बड़ा बड़ा बदलाव आता है। और ये सब चीजें बहुत जरूरी हैं क्योंकि we are into network marketing. दोस्तों नेटवर्क मार्केटिंग रिलेशनशिप के ऊपर आधारित होता है, ये उसी के ऊपर चलता है। तो इसलिए हमें इस तरह की चीजों को बहुत अच्छे से समझने की जरूरत है। जैसे ही हम ग्रेटिट्यूड पे करना शुरू करते हैं, आप देखिएगा आपके अंदर ड्रास्टिक चेंज आने शुरू हो जाएंगे, आपके अंदर पेशेंस बढ़ना शुरू हो जाएगा, आप चीजों को समझना शुरू कर देंगे, आप कंपैशन से भर जाएंगे, यानी दयावान बन जाएंगे। अगर आप इन चीजों का ग्रेटिट्यूड <clears throat> किसी भी रिलेशनशिप में ग्रेटिट्यूड देंगे, आप काइंडनेस से सराबोर हो जाएंगे। ये सारी चीजें आपके अंदर आनी शुरू हो जाएंगी दोस्तों। और इन्हीं चीजों के आधार पे कोई भी रिलेशनशिप आगे बढ़ती है। <clears throat> Newton's law of attraction, whatever you think और say about another person you bring it. दोस्तों आप याद कीजिएगा, आप अपनी रिलेशनशिप में किसी भी व्यक्ति के लिए कंप्लेंट करना शुरू कर दीजिए, आपकी जिंदगी में वो एक्चुअली हैपन होना शुरू हो जाएगा। आप अगर किसी व्यक्ति को अपनी जिंदगी से दूर करना चाहते हैं तो उससे कम, उसके बारे में बस कंप्लेंट करना शुरू कर दीजिए और धीरे धीरे वो ऊर्जा, क्योंकि वी ऑल आर एनर्जी, हम लोग एनर्जी का एक बंडल हैं, तो जैसे ही हम एक पर्टिकुलर एनर्जी के को कंप्लेन करना शुरू करते हैं, वो पर्टिकुलर एनर्जी हमारी जिंदगी से दूर चली जाएगी। तो आप जिसको भी चाहते हैं वो आपकी जिंदगी से दूर चला जाए, आप सिर्फ उसके बारे में कंप्लेन करना शुरू कर दीजिए। This practice is being grateful for people just as they are. हमें अपनी जिंदगी में प्रैक्टिस करनी है कि हमारी लाइफ में जो भी है वो जैसा है वैसे ही अच्छा है। अगर आप लव का डिक्शनरी मीनिंग देखेंगे, आप अगर डिक्शनरी में लव का मतलब देखेंगे तो उसमें लिखा हुआ है साफ साफ कि जो जैसा है उसी तरीके से मुझे उससे प्यार है, राइट। लेकिन हम में से ज्यादातर लोग, चूंकि हम प्रोग्राम्ड हैं हमारे आसपास से, हम कोशिश ये करते हैं, हम अल्टर करने की कोशिश करते हैं कि हम जिससे प्यार करते हैं वो हमारी हमारी सोच के अकॉर्डिंग होना चाहिए, जबकि प्यार ऐसे नहीं होता। प्यार होता है जो जैसा है वैसे ही हमें पसंद है। दोस्तों ये सारी चीजों को अगर हम फॉलो करना शुरू कर दें तो हमारी जो रिलेशनशिप है वो बहुत मजबूत हो जाएंगी, फुलफिलिंग हो जाएंगी और एनरिच्ड हो जाएंगी। ये बातें छोटी छोटी हैं, लेकिन अगर हम इन्हें अपनाना शुरू करें, और आसान भी नहीं है, हमारी जिंदगी बहुत अच्छी होनी शुरू हो जाती है। You can change your relations through gratitude. दोस्तों ग्रेटिट्यूड इतना पावरफुल वर्ड है, आप इस तरह के शब्दों का इस्तेमाल कर सकते हैं। I love I love my family, thank you God, I have an amazing family. और यहाँ आप अपनी टीम के लिए भी बोल सकते हैं, भगवान तेरा लाख लाख शुक्रिया, अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्रिया जो इतना अच्छा नेटवर्क तूने मुझे दिया, इतने अच्छे लोग मुझे मेरी टीम में दिए। आप ये मैजिकल वर्ड्स बोलने शुरू करो और लोगों के सामने बोलो। यहाँ राइटर ने हमें एक टेक्निक दी है, जिन लोगों से आज हमारे रिलेशन ठीक नहीं है लेकिन हम चाहते हैं उनसे हमारे रिलेशन ठीक हो, तो उन्होंने यहाँ एक टेक्निक शेयर करी है। आप उनके फोटोग्राफ लीजिए और कोई भी तीन या पांच रिलेशनशिप के ऊपर काम करना शुरू कीजिए। टेक्निक को अपना करके आप उनके फोटोग्राफ्स अपने पास लीजिए और उन फोटोग्राफ्स को अपने नजदीक रखिए और think about five things you are the most grateful about each person. और उन, मान लीजिए आप किन्हीं तीन लोगों के ऊपर काम करना चाहते हैं, तीन रिलेशनशिप के ऊपर काम करना चाहते हैं, तो उन तीन लोगों के बारे में उनका फोटो रखिए और वो पांच लाइनें लिखिए जो आपको बहुत पसंद है, जो कभी ना कभी आपको उनके बारे में पसंद रही होंगी। उन पांच लाइनों को लिखना शुरू कीजिए और जब आप ऐसा करना शुरू करेंगे तो आपने क्या किया, आपने ग्रेटिट्यूड को, जादू को अपनी जिंदगी में लाना शुरू कर दिया और वो चीजें कहीं ना कहीं मैनिफेस्ट होकर मल्टीप्लाई होकर के आपकी लाइफ में वापस आएंगी और वो सारी इमोशंस वहां तक पहुंचेंगी जहां आप पहुंचाना चाहते हैं। आप देखिए, क्या आप उनके पेशेंस को पसंद करते थे, क्या आप उनकी एबिलिटी टू लर्न को पसंद करते थे, आप उनके अंदर कोई टैलेंट था, उनकी स्माइल थी, उनकी विजडम थी, उनका जजमेंट करने का तरीका, उन लोगों के बारे में, वो जो तीन लोग हैं जिनकी जिंदगी, जो आज आपकी जिंदगी का हिस्सा नहीं है और जहां आप रिलेशनशिप को वर्कआउट करना चाहते हैं, आप इनमें से कोई एक, क्या वो बहुत दयावान थे, क्या वो बहुत प्यार से मुस्कुराते थे, क्या वो आपकी केयर करते थे, आप नोट कीजिए वो पांच चीजें। और दोस्त, रोज सुबह आप उसके प्रति थैंकफुल रहिए। थैंक यू सो मच आप मेरी जिंदगी में आए, थैंक यू सो मच आपने मेरी जिंदगी में ये ऐड किया, थैंक यू सो मच आप जब प्यार से मुस्कुराते हो तो कितना मुझे अच्छा लगता है, थैंक यू सो मच जिस तरीके से आप मेरी केयर करते हो। जब आप ऐसा करना शुरू करेंगे दोस्तों, वो चीजें आपकी जिंदगी में वापस अट्रैक्ट होनी शुरू हो जाएंगी। ये मैं उस रिलेशनशिप की बात कर रहा हूं जो रिलेशनशिप आज आपकी ठीक नहीं है और आप चाहते हैं कि वो रिलेशनशिप ठीक हो। ये बहुत पावरफुल एक्सरसाइज है दोस्तों, आप उनके बारे में वो लिखना शुरू कीजिए, थैंकफुल रहिए, ग्रेटिट्यूड फील कीजिए और देखिए जादू कैसे होना शुरू होता है। Five things for broken relationship. Thank you God I have, ये कोई भी रिलेशनशिप हो सकती है, ये आपके दोस्त हो सकते हैं, आपके कलीग्स हो सकते हैं, आपकी फैमिली हो सकती है, आपका हस्बैंड या वाइफ हो सकती है। दोस्तों अगर आप फीमेल हैं तो आप अपने हस्बैंड के लिए लिख सकते हैं और अगर आप मेल हैं तो अपनी वाइफ के लिए लिख सकते हैं। और वो फोटोग्राफ देखते हुए आप बोलिए, thank you God I have an amazing husband और wife, thank you God he और she always supported me, thank you God he और she is taking care of family, thank you God for his और हर, हिज और हर मैं इसलिए लगा रहा हूं क्योंकि वाइस वर्सा है, for love and care, thank you God for consistent support. Friends, जब आप ये काम करना शुरू करेंगे एक अलग तरह का जादू होगा। लेकिन ये करने से पहले हमें अपने कंसर्न ड्रॉप करने पड़ेंगे। जिन बातों पे लड़ाई हुई है अगर हम उन्हें सोचेंगे तो अगेन हम एक नेगेटिव एनर्जी को मल्टीप्लाई कर रहे हैं। उस नेगेटिव एनर्जी को छोड़ दीजिए, क्योंकि नेगेटिव एनर्जी से किसी का आज तक कोई भला नहीं होता, राइट? तो हमें थैंकफुल रहना है उनके प्यार के लिए, उनके सपोर्ट के लिए, कैसे उन्होंने हमारी देखरेख की या हमारी जिंदगी में आए, हमारी हैप्पीनेस का कारण बने। और जब ये चीज करना शुरू करेंगे तो देखिए आपकी जिंदगी में जादू होता है। वही जादू जो बचपन में होता था, वो पांच रुपए की एक चूरन की पुड़िया से, राइट? तो ऐसे जादू जो बचपन में एक खिलौने को देख के हुआ करता था या जब दिवाली आने वाली होती थी, वो जादू आपकी जिंदगी में फिर से होना शुरू हो जाता है। दोस्तों जिस तरह से रिलेशनशिप है उसी तरीके से ये पावरफुल एफर्मेशन मैजिकल बदलाव लाती है हमारी सेहत के अंदर, हमारी हेल्थ के अंदर। Without our health we have nothing, हमारी सेहत के बिना we are nothing. Be grateful for our health to continue to receive better health. और दोस्तों अगर आप और अच्छी सेहत पाना चाहते हैं, अगर आप और स्वस्थ रहना चाहते हैं, तो सबसे पहले थैंक यू बोलिए उस सेहत को जो अभी आपके पास है, राइट? और दोस्तों बड़ी क्रिटिकल चीजें राइटर ने बताई हैं। ये चीज अच्छी अच्छी तो थैंक यू कोई भी बोल सकता है, लेकिन बुरी चीजों के लिए हमें क्या करना है वो भी राइटर ने हमें बताया। तो सबसे पहले अगर हम सेहत की बात करें, क्योंकि रिलेशनशिप के बाद सेहत दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट पहलू है हमारी जिंदगी के अंदर, तो सबसे पहले बोलिए, आज देखिए अगर आपको इस बात पे यकीन ना हो तो आप एक बार जाइए हॉस्पिटल, देखिए उन लोगों को जो बीमार है बेचारे, जिनके सुइयां घुसाई जा रही हैं, जो बेड पे टूटे फूटे पड़े हैं, पट्टी बांधी है, ना हिल सकते हैं, वहां आपको रियलाइज होगा कि हम कितने सही हैं, हम कितने अच्छे हैं। कम से कम उन लोगों से तो बढ़िया है जो आज बहुत परेशान है। तो जो भी आज हमारे पास सेहत है, एक बार दिल से thank you बोलिए, I am grateful for my body. आप प्यार कर सकते हैं अपनी बॉडी को, आप अपने हाथों को चूम सकते हैं, आप thank you बोल सकते हैं कि हमारे पास आंखें हैं, आप thank you बोल सकते हैं कि हम लोग स्वस्थ हैं। और जब आप ऐसा बोलना शुरू करेंगे तो हम अपनी जिंदगी में और ज्यादा क्या अट्रैक्ट करेंगे, और ज्यादा हेल्थ अट्रैक्ट करेंगे, राइट। तो ये हेल्थ के लिए कुछ अफर्मेशंस हैं। When you are grateful for health, magic motion, magic motion मतलब जादू अपना काम करना शुरू करेगा और आपकी जिंदगी में और अच्छी सेहत आना शुरू होगी, राइट। और दोस्तों आज के जमाने में इस पेंडेमिक के समय पे ये बेहद जरूरी है। अगर मैं बात करूं, जैसा कुछ एक्सपर्ट बोल रहे हैं, जो वायरस है वो हर आदमी तक स्प्रेड आउट हो चुका है, किसी ना किसी, चाहे वो पैसे के जरिए, चाहे वो किसी प्लास्टिक के जरिए, किसी भी तरीके से, चाहे वो हवा के जरिए, लेकिन आप लोग जितने भी यहाँ बैठे हैं अगर स्वस्थ हैं तो कहीं ना कहीं हमारी इम्यूनिटी की वजह से हम स्वस्थ हैं। तो thank you बोलिए ना अपनी इम्यूनिटी के लिए कि आज इतने भयंकर पेंडेमिक में भी हम लोग स्वस्थ हैं। Thank you so much for our immunity. कितने शानदार इम्यूनिटी है हमारी। और जब ऐसा करना शुरू करेंगे, जब हम किसी बारे में thank you बोलते हैं तो क्या होता है, वो चीज और बड़ी होती है, राइट। तो हमारी इम्यूनिटी, हमारी सेहत और ज्यादा मल्टीप्लाई होगी अगर हम ये एफर्मेशन को फॉलो करना शुरू करेंगे। नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर हम जाएंगे। दोस्तों, magic into motion to increase the flow of health to you. Who practice gratitude heal faster and are likely to live more seven year younger. दोस्तों ऐसा कहा जाता है कि जैसे ही जादू अपना काम करना शुरू करता है तो वो लोग जो थैंकफुल रहते हैं वो ज्यादा अच्छे तेजी से हील करते हैं। हील करना मतलब स्वस्थ होते हैं वापस। अगर कोई प्रॉब्लम होगी भी तो आप और तेजी से ठीक होना शुरू हो जाएंगे। और इसके लिए एक बहुत शानदार बुक है जिसे आप जरूर पढ़िएगा, you can heal yourself. बहुत ही पावरफुल बुक है। उसमें आपको वो टेक्निक्स बताई गई हैं डिटेल में, किसी पर्टिकुलर डिजीज का क्या कॉज होता है और कैसे उसे आप वापस से हील कर सकते हैं। लेकिन बेसिक फंडामेंटल क्या है कि आप अपनी अच्छी सेहत और अपने अच्छे स्वास्थ्य को थैंक यू बोलना सीखें। See the words and read them every day. The gift of health is keeping me alive. ये कुछ शब्द हैं जो आप अपनी सेहत के बारे में लिख सकते हैं और उन्हें रोज पढ़ सकते हैं। The gift of health is keeping me alive, यानी ऊपर वाले ने जो मुझे अच्छी सेहत दी है वो मुझे जिंदा रखने में मदद करती है। आप इसे Hindi में भी लिख सकते हैं, इंग्लिश में भी लिख सकते हैं और आप रोज इन शब्दों को पढ़िए। जितना आप ये पढ़ेंगे आपकी जिंदगी में सेहत उतनी और ज्यादा मल्टीप्लाई होके आती है। दोस्तों ये बहुत पावरफुल एफर्मेशन है और हम सभी लोगों को इसे इस्तेमाल जरूर करना चाहिए। अगली स्लाइड के ऊपर हम आएंगे और दोस्तों यहाँ पे हम जो भी पाना चाहते हैं हम पतले हैं, हम मोटे हैं, कुछ भी हैं, लेकिन हम जैसा बनना चाहते हैं हमें अपने आप को उस जोन में विजुअलाइज करना है, राइट। अब असली जो तीसरी चीज आती है हमारी जिंदगी में बहुत क्रिटिकल, वो होती है दोस्तों मनी, पैसा। अक्सर आप देखिए, मैंने अब तक जितनी भी बातें की, आप नोटिस कीजिए ज्यादातर लोग पैसे के प्रति चिंतित होते हैं, एनवीएस होते हैं, यानी द्वेष रखते हैं, जेलस होते हैं, जो लोग अमीर हैं उनसे घृणा करते हैं। इसके अलावा डिसअपॉइंटमेंट, लोगों को क्या लगता है कि काश मेरे पास भी ऐसा कुछ होता, मैं भी बड़ा पैसा कमा पाता, मैं भी अमीर होता। डिस्करेज फील करते हैं दोस्तों और डाउटफुल रहते हैं, पैसा मेरे पास आएगा भी क्या नहीं आएगा, DUCD मैं बनूंगा या नहीं बनूंगा। ये सारी चीजें जब हम कर रहे होते हैं तो हम किन चीजों को मल्टीप्लाई कर रहे होते हैं? जी हाँ दोस्तों, डाउट, परेशानी, जेलस, ये हमारी लाइफ में बढ़नी शुरू हो जाती है। और अगर इस तरह का सोच हम रखते हैं तो पैसा हमारी जिंदगी में कभी भी नहीं आने वाला है। पैसे के लिए अक्सर लोग कंप्लेन करते हैं, लड़ाई करते हैं, फ्रस्ट्रेटेड होते हैं। और दोस्तों, complaining is no act of gratitude. Complain का ग्रेटिट्यूड की भावना में कहीं कोई जगह नहीं होती है। तो अगर हमें ग्रेटिट्यूड का थॉट रखना है तो सबसे पहले हमें कंप्लेन करना छोड़ना पड़ेगा। Feel grateful so that money can magically increase. हम कृतज्ञ होना शुरू हो जाए हमारे पास जो भी पैसा है। अगली स्लाइड में बहुत पावरफुल राइटर ने यहाँ पे क्रिएट किया है, be grateful for every single instant and memory. हमारी जिंदगी में हर एक क्षण के लिए हम ग्रेटफुल जिस दिन होना शुरू हो जाएंगे दोस्तों, पैसा और ज्यादा मल्टीप्लाई होना शुरू हो जाएगा। नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर हम आएंगे। यहाँ पे एक बहुत ही पावरफुल लाइन राइटर ने मेंशन की है। हमारी जिंदगी में आज तक जो भी पैसा जहां से भी आया है, चाहे वो सैलरी आई है, चाहे वो हमें गिफ्ट मिला है, चाहे वो हमें सड़क पे पैसे पाए हैं, कहीं से भी कोई भी पैसा हमारे पास जो आया है, आप लिखिए thank you for all the money I have been given throughout my life. हे भगवान, हे अल्लाह, हे वाहेगुरु, मैं बहुत कृतज्ञ हूँ। मेरी जिंदगी में एक एक पैसा मेरे पास जहां से भी आया है, मैं उस हर उस पैसे के लिए, एक एक सिंगल पैसे के लिए मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। और जब आप धन्यवाद बोलना शुरू करेंगे तो जादू अपना काम करेगा और ये सारी चीजें और ज्यादा मल्टीप्लाई होनी शुरू हो जाएंगी। फोटोग्राफ देखिए, make a promise to yourself, you will be truly grateful for it. दोस्तों जो भी चीज है आप देखिए, महात्मा गांधी की एक लाइन मुझे बहुत पावरफुल लगती है और बहुत पावरफुल है। वो कहते हैं कि जब भी आप परेशान हो तो अपने से नीचे वालों को देखिए, जब भी आप दुखी हो और परेशान हो तो उसी फील्ड में अपने से नीचे वालों को देखिए, और जब आप बहुत ज्यादा पा रहे हो तो अपने ऊपर वालों के ऊपर नजर बना के रखिए, वो आपके अंदर ईगो नहीं आने देगा। तो ईगो और ग्रेटिट्यूड ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट है। अगर आप ग्रेटफुल रहेंगे, ग्रेटिट्यूड शो करेंगे तो जिंदगी में कभी ईगो आपके पास नहीं आ सकती। Affirmation practice for your work and magic. पैसे की तरह हमारा जो काम होता है, जो प्रोफेशन होता है, आप कोई भी जॉब कर रहे हैं, आप कोई भी बिजनेस कर रहे हैं, आप कुछ भी कर रहे हैं जिससे आपके घर में इनकम आती है, जिससे आपका घर चलता है, दोस्तों कभी हमें उसकी कंप्लेंट नहीं करनी है।
कभी भी हमें कंप्लेन नहीं करनी है। आप उसकी तारीफ कीजिए, थैंकफुल रहें। आप एक दुकान चलाते हैं तो से thanks to your shop, जिसकी वजह से आज हमारे घर में रोटी बनती है। आप कोई भी जॉब कर रहे हैं, से थैंक यू, उस जॉब को थैंक यू बोलिए, क्योंकि उस जॉब की वजह से आपका और हमारा घर चल रहा है। और Vestige बिजनेस में आपके पास अगर कोई भी पैसा है तो से थैंक you for that. आज Vestige से हमें सेहत और पैसा दोनों मिलते हैं, तो हमें ग्रेटफुल रहना है, right? Grateful for your job. अब आप नोटिस कीजिए अपनी जिंदगी में हर उस क्षण को, जो अपॉर्चुनिटी, जो प्रमोशन, जो पैसा, जो कभी आपने कोई ब्रिलियंट आइडिया अपने ऑफिस में दिया हो और वो आपको एप्रिसिएशन मिला हो, इंस्पिरेशन आपकी कोई हो, एप्रिसिएशन आपको मिला हो, दोस्तों हर उस चीज को याद कीजिए और दिल से, दिल से मतलब दिल से एक बार धन्यवाद बोलिए, थैंक यू गॉड. आपको जब फास्ट एड चैंपियंस डे पे फास्ट एड का ट्रॉफी मिला होगा, आपको वो माला जब पहनाई गई होगी, छोटा सा ट्रॉफी मिला होगा, से थैंक यू फॉर दैट. दोस्तों जब हम ऐसा करेंगे तो हम अपनी लाइफ में उन अच्छी चीजों को फिर से और ज्यादा मल्टीप्लाई करना शुरू कर देंगे। Don't complain for anything, because complain करेंगे तो वो नेगेटिव चीज हमारी जिंदगी में और ज्यादा मल्टीप्लाई होगी। Your business value will increase और decrease according to to your gratitude. आपकी बिजनेस में आपकी प्रॉस्पेरिटी, आप कितना कंप्लेन करते हैं या कितना ग्रेटिट्यूड रखते हैं, इस बात से और भी ज्यादा मल्टीप्लाई होगा। Love your job, be excited and give your hundred percent. हमें अपने काम को एंजॉय करना है, अपना हंड्रेड परसेंट देना है। और दोस्तों बदले में जो सपना आप देखते हैं इस बिजनेस से, जो चेक आप देखते हैं, वो एक लाख रुपए, वो दस लाख रुपए, वो एक करोड़ रुपए आपकी जिंदगी में आना आपकी तरफ शुरू हो जाएगा और जादू काम करना शुरू करेगा। नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर चलेंगे। Thank you everything who have supported me. दोस्तों हमारे जॉब में, हमारे बिजनेस में, हमारे Vestige बिजनेस में थैंक्स बोलिए हर उस इंसान को जिसने आपको सपोर्ट किया, जिसकी वजह से आप जिस भी लेवल पे हैं आप आगे बढ़े। वो आपके अपलाइन हो सकते हैं, वो आपके क्रॉस लाइन हो सकते हैं, वो आपके डाउन लाइन हो सकते हैं। हमें सबको थैंक यू बोलना है। वो आप हमारा डीएलसीपी हो सकता है, वो कोरियर बॉय भी हो सकता है जिस जिसको ऑनलाइन ऑर्डर हमने किया वो डिलीवर करके आया। दोस्त हम में से अक्सर जब हमारे हिसाब से चीजें नहीं होती है तो हम कंप्लेंट करना शुरू कर देते हैं और गुस्सा करना शुरू कर देते हैं, और ऐसा करने का नतीजा क्या होता है कि वो चीजें हमारी जिंदगी से दूर जाना शुरू हो जाती हैं। तो be thankful, say thank you, और ये आपके आदत में आ जाना चाहिए, thank you so much, thank you so much, thank you so much. जितना ज्यादा आप थैंक यू बोलना शुरू करेंगे उतना ज्यादा सारी चीजों को आप अट्रैक्ट करना शुरू करेंगे। नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर हम चलेंगे। दोस्तों एक चीज हमारी जिंदगी में होती है जाने अनजाने में, या कुछ लोग इसे किस्मत बोलते हैं, कुछ समय वो चीजें हमारी जिंदगी में होना शुरू हो जाती हैं जो हमें पसंद नहीं होती, और ऐसे समय पे हमारा जो स्टेट ऑफ माइंड है वो नेगेटिविटी की तरफ आ जाता है, यानी हम नकारात्मक जोन के अंदर चले जाते हैं, राइट। तो नेगेटिविटी से बाहर आने के लिए हमें थैंक यू बोलना होगा उस पर्टिकुलर नेगेटिविटी को। उस पर्टिकुलर नेगेटिविटी को आइडेंटिफाई कीजिए, चाहे वो वेदर है, आपकी जॉब चली गई है, या बॉस ने आपको कुछ सुना दिया, दोस्तों ने कुछ बोल दिया, कोई प्राइस, बिल, सर्विसेज, ट्रैफिक, कुछ भी।
आप उसमें जिस दिन पॉजिटिविटी ढूंढना शुरू करेंगे, अब तक जो पीछे वाले थे वो तो आसान आसान थे, लेकिन अब असली खेल यहाँ पे शुरू होता है, क्योंकि यहाँ पे अच्छे अच्छे लोग फेल होते हैं। एक कहानी हम सभी लोगों ने सुनी है और इस मुद्दे पे मैं आप लोगों के साथ जरूर शेयर करना चाहूंगा। स्टोरी सब लोगों ने सुनी है, लेकिन उसकी इंपॉर्टेंस यहाँ आके समझ में आती है। एक राजा था, वो जब भी कहीं जाता था तो अपने मंत्री को साथ लेके जाता था। एक बार वो जंगल में शिकार खेलने गए और राजा का अंगूठा कट गया। तो जो मंत्री था उसने बोला कि भगवान का लाख लाख शुक्र है। राजा को बहुत गुस्सा आया, उसने बोला कि मेरा अंगूठा कट गया और तू thank you बोल रहा है, इसे जेल के अंदर बंद कर दो। बात खत्म हो गई। उसके कुछ समय बाद राजा फिर से शिकार खेलने गया और खेलते खेलते राजा खो गया, अपने सैनिकों से अलग हो गया और वहां कुछ आदिवासियों ने उसे पकड़ लिया और वो आदिवासी उसकी बलि देना चाहते थे। वो जैसे ही उसे बलि चढ़ाने के लिए गए, उन्होंने देखा कि उसका हाथ का अंगूठा कटा हुआ है और कटे जो इस तरह के लोग होते हैं उसकी बलि नहीं दी जाती। राजा को उस दिन समझ में आया कि मंत्री सही बोल रहा था। उसने वो वापस आया महल में और उसने भगवान को शुक्रिया बोला और सबसे पहले बोला कि उस मंत्री को वापस जेल से निकालो। मंत्री को वापस लाया गया और राजा ने उसको सॉरी बोला कि तुमने उस समय thank you बोला था और उसका मतलब मुझे आज समझ में आया, लेकिन एक बात मेरी समझ में नहीं आई। बोला क्या? कि मेरे मेरा अंगूठा कटा, तुमने thank you बोला, लेकिन इसकी सजा तुम्हें क्यों भुगतनी पड़ी, इसमें क्या अच्छाई है? तो मंत्री ने बोला प्रभु अगर आप मुझे जेल में बंद नहीं करते तो शिकार करने मैं भी आपके साथ जाता और मैं आपको कभी छोड़ता नहीं हूं, मैं आपके साथ हमेशा रहता, और आपका अंगूठा तो कटा हुआ था इसलिए आप छूट गए, मेरा तो कुछ भी नहीं कटा हुआ, मुझे तो पूरा फ्राई करके तल दिया जाता, राइट। तो हर सिचुएशन में हमारी जिंदगी में जो भी एडवर्स सिचुएशन है वो आज हमें नेगेटिव लग रही है, लेकिन गॉड की प्लानिंग कुछ और है। दोस्तों जब इस बिजनेस को करने से पहले हम एक अन्य कंपनी में काम कर रहे थे और वो कंपनी जब बंद हुई तो वो छह महीने सात महीने हमारी जिंदगी में बहुत बुरे बीते। हम बहुत परेशान थे कि हमने किसी का क्या बिगाड़ा है, हमने कभी कोई गलत काम नहीं किया, हमने हंड्रेड परसेंट दिया, फिर हमारे साथ ऐसा क्यों हुआ? दोस्त उस समय हम बहुत दुखी रहा करते थे। उस परेशानी की वजह से हमें Vestige मिला। जो सपने हमारे वहां से पूरे नहीं हुए वो Vestige में आने के बाद पूरे हुए। तो हमारी जिंदगी में जब भी कुछ हो रहा है अगर उसमें भी हम पॉजिटिविटी ढूंढना शुरू कर देंगे तो दोस्तों लाइफ में फिर मैजिक होना शुरू हो जाता है। बट अक्सर हमसे क्या गलती होती है, हमारी जिंदगी में आज अगर कुछ अच्छा नहीं हो रहा है, मसलन किसी डिस्ट्रीब्यूटर ने अगर ज्वाइन नहीं किया तो हम दुखी हो जाते हैं। इस चीज को भगवान के ऊपर छोड़ दीजिए, अल्लाह के ऊपर छोड़ दीजिए। अगर वो आज ज्वाइन नहीं कर रहा तो शायद इसमें आपकी कोई भलाई है। सिद्धार्थ जी एक पावरफुली बहुत बढ़िया बात बोलते हैं कि जो आपके मतलब का हुआ thank you बोलिए, और जो नहीं हुआ फिर thank you बोलिए, क्योंकि भगवान की उसमें मर्जी है, ऊपर वाले की उसमें कुछ ना कुछ बड़ी मर्जी रही होगी। आज अगर आपसे कुछ पैसे खो गए तो चिंता मत कीजिए, वो जाने थे, वो खो के चले गए, अच्छा हुआ। सोचो वो पैसे अगर किसी बीमारी में जाते तो साथ में दुख लेके आते। तो जो भी आपकी लाइफ में हो रहा है सिर्फ thank you बोलना सीखिए ऊपर वाले को। अगर हमने thank you बोलना शुरू कर दिया तो मैजिक हमारी जिंदगी में होना शुरू हो जाएगा। आज जो भी प्रॉब्लम हमारी लाइफ में हो रही है सबसे पहले तो उसे फाइंड आउट कीजिए। हम अगली स्लाइड के ऊपर चलेंगे।
जो भी चीज हमें पसंद नहीं है उसके बारे में हमें कंप्लेन नहीं करनी है। Just say thank you God. शायद इसके पीछे, इस घटना के पीछे तुम्हारी कोई ना कोई मर्जी रही होगी। और दोस्तों, जब हम ऐसा हर सिचुएशन में बोलना शुरू कर देते हैं, negative situations will not take long time to transform if you are grateful. बहुत पावरफुल लाइन है। वो नकारात्मक चीजें आपकी जिंदगी में बहुत लंबे समय तक नहीं रहेंगी अगर आप वहां पे भी thank you बोलना शुरू कर देंगे। एक एक दोहा भी है, दुख में सुमिरन सब करें, सुख में करे न कोय, जो सुख में सुमिरन करे उसे दुख काहे का होए। बहुत पावरफुल लाइन है। अगर हम अपनी जिंदगी में हमेशा थैंकफुल रहेंगे तो परेशानी हमारी जिंदगी में बहुत लंबे समय तक नहीं रुक पाएंगी। प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई कीजिए, दस प्रॉब्लम वो लिखिए जिसमें uh, शायद ऐसा भी हो सकता है कि आज आपका बिजनेस बंद हो गया है, शायद ये भी हो सकता है आपकी नौकरी चली गई हो, तो उसे आप रिवर्स करके लिखिए, थैंक यू सो मच, मुझे अपने आप को जानने का मौका मिला। एक बहुत बड़े राइटर हुए, वो पढ़े लिखे नहीं थे, उनको जेल जाना पड़ा। उस जेल वाले टाइम में उन्होंने बहुत सारी किताबें पढ़ डाली और दोस्तों उसके बाद वो एक बहुत बड़े एक्टिविस्ट बने। तो जो भी वर्स्ट सिचुएशन आती है, अगर हम उसमें भी पॉजिटिविटी ढूंढना शुरू कर देते हैं तो हमारी लाइफ में बहुत बड़ी बड़ी चीजें होना शुरू हो जाती हैं। और ये वो घटना है जो आपको महान बनाएगी, क्योंकि सुख में तो थैंक यू हर कोई बोल सकता है, लेकिन पावरफुल लोग वो होते हैं, बड़े वो होते हैं जो दुख में थैंक यू बोलना शुरू हो जाए। और प्रॉब्लम्स को जिस दिन आप अपनाना शुरू कर देंगे, ट्रैफिक जाम में फंस गए, कोई दिक्कत नहीं है, आप अपनी पसंद कोई ऑडियो बुक निकालिए, उसे सुनना शुरू कर दीजिए, तब आपकी जिंदगी में जादू होना शुरू हो जाता है। तो ये एक बहुत पावरफुल चीज है प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व करने के लिए। अगली जो एफर्मेशन यहाँ राइटर बताती हैं, वो बताती हैं फूड के बारे में। जो भी हम खाते हैं, जो भी पीते हैं, वो पानी जो हम पीते हैं, कितना पावरफुली राठौर भाई सुबह को हमारा क्रिएट करवाते हैं कि जो पानी आप पी रहे हैं वो बहुत पावरफुल है, उसे ढक के रखिए। दोस्तों, हम जो भी खाते हैं, जो भी पीते हैं, थैंक यू बोलिए उसके लिए, क्योंकि ऐसे ऐसे भी लोग हैं जिनको खाना ना मिलने की वजह से उनकी मौत हो जाती है। गोबर में से दाने बीन बीन के वो लोग खाते हैं, गंदा पानी पीने के लिए मजबूर हैं। हमें थैंकफुल होना चाहिए, कम से कम वो प्रॉब्लम आज हमारे पास नहीं है। दो दो दिन, तीन तीन दिन लोगों को खाने को नहीं मिलता। तो जब भी हम कुछ खाएं, जब भी कोई पानी हमें पीने को मिले, सोच के देखिए उस आदमी की जो तड़प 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 के मर जाता है, छटपटा के मर जाता है, जिसे पीने को पानी नसीब नहीं होता, जो प्यास से मर जाते हैं। इस पानी की वैल्यू हमें तब समझ में आती है। फ्रेंड्स, जब भी हम कुछ खाएं, जब भी हम कुछ पिएं, एक बार दिल से धन्यवाद बोलिए। और आप उस पर मैजिक स्प्रिंकल भी कर सकते हैं। जैसे हम नमक छिड़कते हैं ना, अपने हाथ को अपने खाने और पानी के ऊपर ले जाइए और बोलिए धन्यवाद इस खाने का जो मेरी जिंदगी में आया, राइट। दोस्तों, खाना सिर्फ आपके लिए खाना नहीं है, ये दुनिया को रोटेट करता है, दुनिया की इकोनॉमी ड्राइव होती है इन सब चीजों के ऊपर। तो कोई भी घटना आपके लिए छोटी सी घटना होती है, लेकिन इस यूनिवर्स के अंदर हर घटना एक बहुत बड़ी घटना होती है और कुछ ना कुछ उसके मायने होते हैं। ग्रेटिट्यूड फॉर मनी मैग्नेट, दोस्तों ये एक बड़ी पावरफुल चीज है पैसे को लेकर के। सिद्धार्थ जी ने हमें टेक्निक सिखाई थी कि जब भी हमें कहीं से कोई पैसा मिले तो आप जोर से बोलिए I am a money magnet, मैं पैसे को आकर्षित करने वाली चुंबक हूँ। Golden rule of life, health, job और मनी। हम कुछ भी चीज को अगर पाना चाहते हैं उसका ग्रेटिट्यूड करना सीखें, thank you बोलना सीखें। हमारे बीच में एक सफदर भाई हैं जो अभी पिछले महीने उन्होंने डबल क्राउन किया। उनकी जिंदगी में जब भी कोई चेक आता है वो फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, सब चीज पे thank you, thank you, thank you every for everything, for everything. और दोस्तों उसका नतीजा देखिए, आज उनका चेक बहुत तेजी से Vestige में बढ़ता हुआ चला गया, राइट। हम जब थैंकफुल होते हैं तो चीजें जिंदगी में मल्टीप्लाई होनी शुरू हो जाती हैं। नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर हम चलेंगे। दोस्तों अक्सर लोग कंप्लेन करते हैं, आपने देखा होगा अक्सर लोग, the more you complain about money more poorer you will become. जितने भी गरीब लोग होते हैं, आप ध्यान से सुनिएगा उनकी बातों को, वो पैसे के बारे में, अमीरों के बारे में, अपॉर्चुनिटीज के बारे में, सरकार के बारे में कंप्लेन करते हुए पाए जाएंगे, राइट। वो विक्टिम की भूमिका निभाते हैं। लेकिन जितने भी अमीर लोग होते हैं वो पैसे के लिए ग्रेटिट्यूड रखते हैं, तो पैसा और अबंडेंस में उनके पास लाइफ में आता है। वो किसी से द्वेष नहीं करते, वो अपॉर्चुनिटीज को thank you बोलते हैं, क्योंकि हर प्रॉब्लम हर प्रॉब्लम एक अपॉर्चुनिटी में कन्वर्ट हो सकती है अगर हम ग्रेटिट्यूड अपने अंदर रखेंगे, राइट। तो कभी भी पैसे के लिए हमें कंप्लेंट नहीं करनी है, कंप्लेंट करेंगे तो वो सिचुएशन को और वर्स्ट करेगा। यहाँ पे हम एक काम कर सकते हैं, जब भी हम कोई, अक्सर ऐसा कब देखा जाता है कि जब हमें किसी को पैसा देना पड़ता है, मान लीजिए मसलन आपको कोई ईएमआई पे करनी है, आपको किसी का बिल पे करना है, तो हमें अच्छा नहीं लगता अंदर से। याद करके देखिए जरा, जब कोई हमारी होम लोन, कार लोन की ईएमआई जाती है, जब हम किसी को, हमने कोई उधार लिया होता है हमें वापस चुकाना होता है, या हमने कोई सर्विसेज ली, हमें ट्रेन से ट्रैवल करना है, हमें टिकट के पैसे देने पड़ते हैं, तो अक्सर वो फीलिंग अच्छी नहीं होती है। हमें अच्छा अच्छा फील नहीं होता जब हम पैसे दे रहे होते हैं। लेकिन इसे ऐसे सोचिए, आपके पास है तभी तो आप दे रहे हो। एक बार उस इंसान के बारे में सोच के देखिए जिसके पास है ही नहीं। तो again you, you must feel thankful. और जब भी कोई बिल पे करें तो बोलिए थैंक यू गॉड, मेरे पास इतना पैसा था कि मैं इस बिल को पे करने में सक्षम हूँ। अदरवाइज लोगों के पास पैसे ही नहीं होते, उनकी गाड़ियां उठ जाती हैं, उनके घर वापस छीन लिए जाते हैं। तो कम से कम जब भी आप बिल पे करें तो आप थैंक यू बोलिए। और एक और मैजिकल फिगर, एक और मैजिकल चीज यहाँ पे राइटर बताती है, एफर्मेशन, आप अपने नाम का एक चेक लिखिए। मान लीजिए आप Vestige से एक लाख रुपया महीना कमाना चाहते हैं, तो आप एक चेक लीजिए। जैसा Vestige का चेक आता है, जाइए डिजाइनर जो आसपास फोटोशॉप या डिजाइनिंग करते हैं उसको बोलो कि भैया एक ऐसा चेक बनाना है जिसमें तेरे को मेरा नाम लिखना है और वहां पे एक लाख रुपए लिखना है। और वो चेक आप जगह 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 रख सकते हैं, अपने पर्स में रख सकते हैं जहां आपकी नजर बार बार पड़े। और जब भी आप उस चेक को देखें आप बोलिए थैंक यू सो मच एक लाख रुपए मेरी जिंदगी में आने के लिए।
और दोस्तों आप देखिएगा जादू होना शुरू होगा। सच में जादू होता है। आप इस बिजनेस में किसी भी सफल व्यक्ति से अगर बात करेंगे तो कहीं ना कहीं उन्होंने इन टेक्निक्स का इस्तेमाल किया है। और जब एक लाख रुपए आपकी जिंदगी में आना शुरू हो जाए तो पांच लाख का चेक लगा दीजिए, और जब पांच लाख आ जाए तो दस लाख रुपए का लगा दीजिए, और दस लाख का आ जाए तो एक करोड़ रुपए का लगा दीजिए। और दोस्तों जादू को होते हुए देखिए। इसके साथ ही साथ day to day affirmations, writer ने यहाँ बहुत पावरफुली एक चीज क्रिएट की है कि जैसे ही हम सो के उठते हैं थैंक यू बोलिए कि आप सो के उठ गए। कितने सारे ऐसे लोग होते हैं जो सुबह सो के उठ ही नहीं पाते, हम उठ गए इसके लिए धन्यवाद। आप जब मॉर्निंग में सो के उठते हैं तो थैंक यू बोलिए उस चादर को, थैंक यू बोलिए उस पंखे को, उस कमरे को, उस एनवायरनमेंट को। आप जब तैयार होकर निकलते हैं तो थैंक यू बोल सकते हैं उन कपड़ों को, थैंक यू बोलिए उस मिरर को, हर चीज को थैंक यू बोलिए। हम वॉशरूम में जाते हैं, थैंक यू बोलिए उस टूथपेस्ट को जो हमारे दांतों को स्वस्थ रखने में मदद करता है, थैंक यू बोलिए उस डब्बे को जिसको यूज करके हम नहाने वाले हैं। मैजिक होना शुरू हो जाएगा। हम कभी भी ब्रेकफास्ट करते हैं तो उसको थैंक यू बोलिए, जो लोग हमें मिलते हैं उनको थैंक यू बोलिए। दोस्त जब हमारे चेहरे पे थैंक यू और स्माइल ये दो शब्द होने शुरू हो जाते हैं ना, तो ऊपर वाला और ज्यादा खुशी आपकी जिंदगी में देना शुरू करेगा, right. Thank you for everything. और affirmation to make all your wishes come true. ये अलादीन का चिराग आप लोग देख रहे हैं, हर आदमी के पास ये चिराग मौजूद है और उस चिराग का नाम है ग्रेटिट्यूड। दोस्तों इसे रगड़ना पड़ता था, ग्रेटिट्यूड को बोलना पड़ता है। आप जितना ज्यादा ग्रेटिट्यूड की भावना को अपने अंदर रखेंगे उतने ज्यादा सपने आपके यहाँ से पूरे होने शुरू हो जाएंगे। आ, अक्सर हमारे जितने भी धार्मिक ग्रंथ हैं, आप किसी भी धर्म को ले लीजिए, वहां बताया गया है कि किसी भी चीज को पाने और पाने से पहले और पाने के बाद हमें शुक्रिया कहना चाहिए। अक्सर आपने सुना होगा अल्लाह का शुक्र है, भगवान तेरा लाख लाख शुक्र है, है ना। पाने के बाद सब बोलते हैं, लेकिन पाने से पहले जो लोग बोलना शुरू हो जाते हैं उन्हें वो चीजें जल्दी मिलनी शुरू हो जाती हैं। तो हमारा हर धर्म, हमारी हर होली बुक हमें ये सिखाती है कि हमें ग्रेटिट्यूड की भावना रखनी है। Thank you, thank you, thank you, ये तीन शब्द हमारी जिंदगी में बहुत बड़े बड़े बदलाव ला सकते हैं और हमें खुश रख सकते हैं। नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर चलेंगे दोस्तों। ये एक मैथमेटिकल नंबर है, तीन बार, जैसा मैंने पहले क्रिएट किया था। आपने अक्सर देखा होगा जब किसी की शादी होती है तो कबूल है, कबूल है, कबूल है, तीन बार बुलवाया जाता है ना। तीन बार का बहुत बड़ा लॉजिक है। तीन बार जो चीजें हमारी लाइफ में होती हैं वो और ज्यादा मल्टीप्लाई होती हैं। और उसके बाद अगला स्टेप होता है दोस्तों, वो होता है हंड्रेड नंबर का। यहाँ नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर हम चलेंगे। किसी भी चीज को अगर हम तीन बार बोलेंगे तो वो यूनिवर्स में एग्जिस्ट होनी शुरू हो जाती है। और यहाँ पे हंड्रेड स्टेप, अल्बर्ट आइंस्टाइन थे, उन्होंने hundred step for thankful affirmation का एक फॉर्मूला दिया था कि जब भी हम कोई कदम चले हम थैंक यू बोले उस चीज के लिए जिस चीज को हम अपनी जिंदगी में आकर्षित करना चाहते हैं। ये एक यूनिक फार्मूला था जो अल्बर्ट आइंस्टाइन ने दिया और वो इसे फॉलो किया करते थे। यानी आप अपनी जिंदगी में जिसको भी पाना चाहते हो, चाहे वो कोई ड्रीम हो, कार हो, पैसा हो, इनकम हो, जॉब हो, what ever it may be, आप सौ बार उस चीज को थैंक यू बोलिए रोजाना। हर चलते हुए कदम पे जब भी आप थैंक यू बोलेंगे वो चीज बहुत तेजी से आपकी तरफ आकर्षित होना शुरू हो जाएगा। मैजिकली चीजें होनी शुरू हो जाती हैं।
इसके साथ ही साथ दोस्तों हमें एक्सेप्ट करना है हमारी मिस्टेक्स को। अक्सर हम ह्यूमन बींग्स गलती करने से डरते हैं, क्योंकि हमें क्या लगता है, मैं मिस्टर परफेक्ट, मैं गलती कैसे कर सकता हूं। और दोस्त जितने भी सफल लोग हैं, जितने भी बड़े प्लेयर्स हैं, वो बड़े तब बने हैं जब उन्होंने अपनी मिस्टेक्स को खुद से आ, उन मिस्टेक्स को गले लगाया, क्योंकि मिस्टेक्स हमें जीनियस बनाती हैं। हम जितनी बार करेंगे हम उतनी बार फेलियर हो सकते हैं, और हर बार जब हम फेलियर होते हैं तो हम कुछ ना कुछ नया सीखते हैं। आप एक बार याद कीजिए जरा, जब बचपन में आपने चलना सीखा था कितनी बार गिरे थे, लेकिन उस समय बच्चे को किसी तरह की बेइज्जती का डर नहीं होता, इसलिए वो तब तक ट्राई करता है जब तक वो चलना सीख नहीं जाता। लेकिन जब हम बड़े हो गए तो हम मिस्टेक्स को पसंद नहीं करते हैं। दोस्तों लिखिए वो दस मिस्टेक जिनसे आपने कुछ सीखा, क्योंकि हर मिस्टेक आपको जिंदगी में कुछ ना कुछ सिखा के जाती है, राइट। तो उन दस मिस्टेक्स को लिखिए। ऐसा करने से आपके अंदर एक नई भावना पैदा होगी कि मिस्टेक्स हमें महान बनाती हैं। अदरवाइज आज की डेट में हम क्या सोचते हैं, मिस्टेक्स हमें पीछे की तरफ लेके जाती हैं। सोचने का नजरिया है, नजरिए को बदल दें तो नजारे बदलने शुरू हो जाते हैं। Take a mistake you have made in life, this practice have the power to bring many blessings. आप याद कीजिए ऐसी कोई घटना जब आपके साथ घटित हुई हो और उससे आपने कुछ सीखा हो। दोस्तों ये हर कोई नहीं कर सकता, और ये जब कुछ चीजें अपनी जिंदगी में आप लाना शुरू कर देते हैं तो आपकी जिंदगी में वो अलादीन का चिराग जिनको बाहर भेजता है और जिनका काम है कि आपकी जिंदगी में जो भी आपके सपने हैं वो पूरे हों। और इस प्रेजेंटेशन को मैं फिनिश करने से पहले एक स्टोरी आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूंगा। दोस्तों सिद्धार्थ जी ये स्टोरी को बहुत बार सुनाते हैं बहुत सारे सेशन में, और हम जिस बिजनेस में हैं अक्सर आपने देखा होगा हम अक्सर अपने अपलाइन से कंप्लेन्स करते हैं। अक्सर हम अपने अपलाइन से कंप्लेन करते हैं कि तुम हमें टाइम नहीं देते, तुम ये नहीं करते, तुम वो नहीं करते। हम कभी उन चीजों को देखते नहीं है जो उन्होंने हमारे लिए की। तो सिद्धार्थ जी एक स्टोरी सुनाते हैं अपनी मीटिंग्स में। एक फैमिली में दो बच्चे होते हैं, राइट, और उनके पिताजी उनके लिए कुछ गिफ्ट लेके आते हैं। तो पहले दिन वो दो टॉफी लेके आए। अब उन्होंने वो दोनों टॉफी अपने दोनों बच्चों को दी। तो जो छोटा वाला बेटा था वो बड़ा खुश हुआ, अरे वाह टॉफी, मजा आ गया, और वो एक्साइटेड और टॉफी का मजा लेने लगा। वहीं दूसरा लड़का जो था उसने बोला, क्या ये टॉफी क्यों लेके आया, आपको पता नहीं मेरे को ये फ्लेवर पसंद नहीं है, हमेशा गलत लेके आते हो। तो दोस्तों कोई बात नहीं, पहली बार में घटना घटित हुई, it's okay. अगले दिन उसके जो पिताजी थे वो दो टी शर्ट लेके आए, सेम कलर की टी शर्ट लेके आए और उन्होंने अपने दोनों बच्चों को दी। छोटा वाला बच्चा एकदम, अरे वाह मैं तो इस कलर को कब से उम्मीद कर रहा था, मजा आ गया, ये तो मेरा फेवरेट कलर है। और वहीं दूसरा जो बड़ा लड़का था वो, पापा ढंग का कलर तो लाया करो यार कभी, ये कोई कलर है, मेरे पास छत्तीस टी शर्ट पड़ी हुई है इस कलर की। अब दूसरी बार ऐसा हुआ, तीसरी बार वो पिताजी अपने दोनों बच्चों के लिए एक जैसा खिलौना लेके आए और वो दोनों खिलौने अपने बच्चों को दिए। वो एक छोटी सी कार थी। छोटा वाला बेटा, अरे वाह पिताजी मजा आ गया, यही तो कार थी जो मुझे चाहिए थी।
मजा आ गया और वो उस किताब से, उस, उस कार से खेलना शुरू कर देता है। वहीं जो बड़ा वाला लड़का था, पापा ये क्या लाए हो यार, ये कोई मेरे खेलने की चीज है। अब चौथी बार ध्यान से सुनिएगा, अब चौथी बार जब वो आदमी अपने बच्चों के लिए कुछ भी चीज खरीदेगा तो दोनों बच्चों के प्रति उसके मन में क्या भावनाएं होंगी? छोटे वाले बच्चे के लिए क्या भावना होंगी और बड़े वाले बच्चे के लिए क्या भावनाएं होंगी, राइट? और हमारा, हमारे जैसे पेरेंट्स होते हैं, इसी तरीके से भगवान, अल्लाह, वाहेगुरु, जीसस जो भी हैं वो हमारे पेरेंट्स हैं। और जब भी हम वो हमें कुछ देते हैं, हम उसे खुशी खुशी लेते हैं या हम कंप्लेंट मोड में लेते हैं। दोस्त, अगर हम खुशी खुशी लेना शुरू कर देंगे, इसी को हम ग्रेटिट्यूड कहते हैं। तो ऊपर वाले का यानी हमारे पेरेंट्स का और मन करेगा वो हमारे लिए कुछ लेके आए। वहीं अगर हम कंप्लेंट मोड में रहेंगे, कैसा घर दिया है, कैसी जगह पे रहते हैं, ये कोई जॉब है, और जब वो हम कंप्लेन करना शुरू कर देंगे तो वो भगवान, वो अल्लाह हमें सोच के देखिए उसको कैसा लगेगा, वो हमें कोई चीज देगा या नहीं देगा। ये ये हमारी लाइफ में, ये हमारे बिजनेस में बहुत ज्यादा मल्टीप्लाई होता है। हमारे जो भी अप्लायंस हैं, अगर हम जो भी उन्होंने दिया, मैं कहता हूँ सिर्फ और सिर्फ एक चीज तो करी कि उन्होंने हमें बिजनेस दे दिया, अगर हम इस बात के लिए धन्यवाद महसूस करना शुरू कर दें तो अपलाइन और गॉड हमें वो चीज मल्टीप्लाई करना शुरू कर देगा। Thank you so much. ये एक पावरफुल बुक है, इसे जरूर पढ़िएगा। बुक का नाम है मैजिक। ये Hindi और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है और इस प्रैक्टिस को अपनी जिंदगी में लाना शुरू कीजिएगा और फिर देखिए कैसे जादू होना शुरू होता है। Last but not the least, एक चीज याद रखिएगा, जैसे दिन और रात एक साथ नहीं हो सकते, जैसे हेड और टेल एक साथ नहीं आ सकता, ऐसे ही लॉजिक और मैजिक आपकी जिंदगी में कभी एक साथ नहीं आ सकता। अगर आपको मैजिक चाहिए तो लॉजिक से हट जाइए और अगर लॉजिक चाहिए तो मैजिक की उम्मीद करना छोड़ दीजिए। Thank you so much. आज का सेशन यहीं तक था। ओवर टू एकता मैम, अगर किसी के कोई भी सवाल है इस टॉपिक को लेकर।